Hello guys, welcome back to another video. आज हम देखेंगे orbital theory. आज हम देखने वाले हैं orbital theory. अगर इससे पहले आपने वीडियो नहीं देखा है तो वो आप देख लें। मैंने कोवेलेंट के बारे में बनाया बताया था, कोऑर्डिनेट बॉन्ड के बारे में बताया था। उसके बाद हम लोग आ गए हैं orbital theory पे। इसे हम अच्छे से देखेंगे, समझेंगे ये orbital theory है क्या। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए हुए। ऑर्बिटल, ऑर्बिटल का मतलब क्या समझते हैं? जैसे एक ऐसा रीजन, जैसे मानिए ये न्यूक्लियस है, ठीक है, ये सेंटर पार्ट है एटम का, और ये जो रीजन है, ये जो रीजन है जहाँ पे इलेक्ट्रॉन फाउंड होता उसको हम लोग ऑर्बिटल कहते हैं। Okay, the operation of electrostatic force is understandable in ionic bond. ठीक, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो था हम लोग आयनिक बॉन्ड में समझ रहे थे, बट ये कॉन्सेप्ट फेल हो जाता है कहाँ पे? कोवलेंट बॉन्ड में। ये कॉन्सेप्ट फेल हो गया। जब ये कॉन्सेप्ट फेल हो गया तो हमें फिर अगर कोई चीज़ फेल हो जाता है तो फिर हम लोग उसके बारे में अध्ययन करते, फिर उसके दूसरा चीज़ समझने की कोशिश करते कि अगर यहाँ कॉन्सेप्ट फेल हो रहा है तो पास कहाँ पे होगा। तो पास यहाँ पे हुआ। To understand we will study molecular orbital, जिसको हम लोग एमओ डायग्राम बोलते हैं इन कोवलेंट बॉन्ड। ओके, तो अब हम लोग यहाँ से पढ़ेंगे atomic orbital. Orbital theory में हम लोग atomic orbital पढ़ेंगे। atomic orbital में पढ़ने के बाद फिर शेप ऑफ atomic orbital पढ़ेंगे, overlap of orbit, overlap of orbital पढ़ेंगे, फिर उसमें पाई पाई बॉन्डिंग वगैरह देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं atomic orbital. According to modern concept of electron in an atom arrange in shell different energy level around the nucleus. जो मॉडर्न कॉन्सेप्ट है, जो मॉडर्न कॉन्सेप्ट के हिसाब से इलेक्ट्रॉन जो है अरेंज होगा अपना सेल में, जैसे कि आ, ये आपका न्यूक्लियस है, ये आपका सेल्स है, जैसे के एल एम, ठीक है, डिफरेंट एनर्जी लेवल में अरेंज होगा। The shells of different energy level are indicated by one two three और K L M starting from the nucleus. ये हमारा न्यूक्लियस है, ठीक, यहाँ से स्टार्टिंग करना है तो पहला ये वन बोल सकते हो, वन टू थ्री या K L M N and so on. Each shell a different number of electron which is twice the square of the shell. हम लोग नाइन नाइन टेन में फार्मूला पढ़े थे टू एन का स्क्वायर, ठीक है, तो टू इंटू पहला सेल के लिए वन का स्क्वायर इक्वल टू इलेक्ट्रॉन, ठीक, टू इंटू दूसरा सेल के टू का स्क्वायर, एन मतलब सेल्स हो गया eight electron, two into three का square equal to eighteen electron and so on. Each shell are energy subshell और सब लेवल, ठीक है, सब सेल और sub level both are same things. सबका अपना अपना एनर्जी लेवल होता है। ये सबसे ज़्यादा एनर्जी का होता है क्योंकि ये न्यूक्लियस इसको टान के रखता है अपनी की ओर। एनर्जी लेवल यहाँ पे बहुत ज़्यादा होता है। This energy sub level are designated by S P D and F, ठीक है। अकॉर्डिंग टू एस का मतलब शार्प होता है, ठीक है। आई थिंक सो बहुत से बच्चों को ये नहीं पता था कि पता होता है कि वो एस पी डी तो पढ़ लेते बट एस का मीन क्या होता है। पी का मतलब प्रिंसिपल होता है, डी मतलब डिफ्यूज होता है, ठीक है। स्पेलिंग यहाँ पे थोड़ा कर लेते हैं। एंड फंडामेंटल, एफ का मतलब फंडामेंटल होता है, ठीक है। Fundamental like respectively they produce in X-ray spectra. ये जो भी आया है ये x ray sorry x x-ray spectra से आया है, ठीक है। ये एक मेथड है, उसी से ये लाइंस आया है एस पी डी एफ। जब हम एक्सपेरिमेंट किए होंगे, जो भी किया होगा, तो वहाँ से एस पी डी जो एनर्जी लेवल्स है या एनर्जी सब लेवल्स है वो हमारे पास आया। तो जो इस स्पेक्ट्रल लाइन को हम लोग इंडिकेट करते हैं, एस का मतलब वन, पी का मतलब थ्री, डी का मतलब फाइव एंड एफ का मतलब सेवन, ठीक है। ये एक्सपेरिमेंटली प्रूव्ड है कि एस में वन ही इलेक्ट्रॉन जाएगा, पी में थ्री इलेक्ट्रॉन जाएगा, एंड फाइव, डी में फाइव एंड एफ में सेवन। ये एनर्जी लेवल्स है, ठीक है। आगे मैं इसे डिफाइन करूँगा कैसे जाता है।
Electron of different energy levels are present in discrete volume, different shape, size, orientation in the sublevel around the nucleus where finding the electron of particular energy level is greatest, called atomic orbital. ठीक, ये atomic orbital का डेफिनेशन इतना चौड़ा सा इंग्लिश क्या ही बोलना। सिंपल सा बात में आप ये समझो, जहाँ पे जहाँ पे इलेक्ट्रॉन, इलेक्शन नहीं होगा, इलेक्ट्रॉन होगा, इलेक्ट्रॉन का एनर्जी लेवल ज़्यादा होगा, जहाँ पे प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होगा इलेक्ट्रॉन की मिलने की, उसी को हम atomic orbital कहते हैं। ठीक है, उसी को हम atomic orbital कहते हैं। वो कोई भी शेप में हो सकता है, डिफरेंट साइज, डिफरेंट ओरिएंटेशन। ठीक है, the concept of orbital emerge from Heisenberg uncertainty principle. जो कॉन्सेप्ट था ऑर्बिटल का वो कहाँ से आया था? हाइजेनबर्ग एक साइंटिस्ट थे, वो दिए थे। Wave nature of electron, an electron does not move in orbit around the nucleus, it is in diffuse state. What is the meaning of diffuse state भाई? तो जैसे ये हमारा एटम का न्यूक्लियस हो गया, तो ये एक प्रॉपर मैनर में एक ऑर्बिट में नहीं घूमता है, ये डिफ्यूज़ स्टेट में रहता है। यहाँ रह गया थोड़ा, यहाँ रह गया, यहाँ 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 यहाँ। डिफ्यूज का मतलब होता है फैला हुआ या छितरना, छितरा हुआ। Okay, different cell contain different type and different number of orbital. ठीक, सब कुछ डिफरेंट है यहाँ पे। Shell number, types of orbital, number of orbital, K L M N. Okay, K में one two three four, S S P S P D S P D F. ठीक, वन का one, two square, one plus three, इसके लिए वन, इसके लिए थ्री, इसके लिए one three five, one three five seven, four four या सिक्सटीन, इसको ऐड करोगे तो सिक्सटीन आएगा, थ्री थ्री नाइन, इसको ऐड करोगे तो पाँच तीन आठ एक नौ, नाइन आएगा, four four one one.
ओके, तो वही बोल रहा है different shell contain different type and different number of orbital. Orbital of different shell are designated by prefixing the number, prefixing the shell number. जैसे क्या वन एस प्रीफिक्स है वन एस, फिर two S, two P, three S, three P, okay, ये कंटिन्यू ऐसा चलता जाएगा। इसके साथ वन एस लग गया, two S, two P, three S, three P, three D, four S, four P, four D, four F, ऐसा। ओके, ये, ये हमेशा याद रखना इंक्रीजिंग ऑर्डर में होगा। ओके, ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में होगा। तो आप चलिए एक साइंटिस्ट क्या बोला था, पॉली भैया, according to Pauli Pauling exclusion principle any one orbital can accommodate up to maximum number of two electron with pair spin. ठीक है, ये बोला था कि जो भी ऑर्बिटल कैन अकोमोडेट मैक्सिमम, मतलब दो ही इलेक्ट्रॉन एक डब्बा में आएगा, मतलब पैरेलल स्पिन में आएगा, पहला ऐसा, पहला दूसरा ऐसा, ये पैरेलल स्पिन हो, पहले एक ऐसा गया एक ऐसा गया। ठीक, अब इसका जनरल रूल क्या होता है वो देखेंगे। तो जैसे हम लोग इसका एग्जांपल ले सकते हैं कार्बन का, ठीक है, हाँ छोड़िए मैं आगे बताऊंगा। तो सिंपल सा ये समझो कि जो ऑर्बिटल में ना ये दो इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा नहीं होगा। जैसे मान लीजिए एक डब्बा में एक दो तीन, तीन इलेक्ट्रॉन आट ही नहीं सकता क्योंकि उसका मैक्सिमम कैपेसिटी है ही नहीं, मैक्सिमम कैपेसिटी दो का ही है। ये पॉली भैया बोल के गए थे। तो the general rule that orbital can filled to capacity with electron starting from lowest energy orbital. ठीक है, इसका मतलब ये है कि जब भी हम इलेक्ट्रॉन को भरना स्टार्ट करेंगे, मैं ये मान के चलता हूँ कि थोड़ा सा बेसिक नॉलेज आपको होगा, क्योंकि ये नाइन टेन का चीज़ नहीं है, कि जो भी एनर्जी होगा वो लोएस्ट है। जैसे हम लोग कभी भी ऊपर उठते हैं तो नीचे से ऊपर उठते हैं ना, ना कि ऊपर से नीचे आते हैं। तो पहला जो हम लोग इलेक्ट्रॉन भरेंगे वन एस में, तो दो इलेक्ट्रॉन भराया, फिर उसके बाद टू एस में जाएंगे, फिर टू पी में जाएंगे, फिर थ्री एस में जाएंगे, फिर फोर पी में जाएंगे, थ्री पी में जाएंगे, फिर थ्री डी में जाएंगे। तो ये हमारा क्रम होगा बढ़ने का।
ठीक है, फिर एक बात क्या है कि बहुत इंपॉर्टेंट बात है, एक मार्क कर लेना। तो energy between one s and two s, इसका जो एनर्जी का गैप का बिटवीन है is more than that two s and two p, इससे ज़्यादा है। क्यों ज़्यादा है? क्योंकि मानिए इसका इसका एनर्जी का जो आप तो समझ रहे होगे टू एस है तो टू पी, तो इसमें ज़्यादा एनर्जी लेवल होगा, नहीं, क्योंकि वन एस से जब टू एस जाएगा तो यहाँ एक बैरियर है, इसको ब्रेक करना पड़ता है, ठीक है। तो जो one s and two s जो है उसका एनर्जी लेवल ज़्यादा है as compare to two s and two p से, ठीक है, क्योंकि ये सेम सेम सेल में है, सेम सेल में, ये डिफरेंट सेल में है, तो डिफरेंट सेल में है तो इसको एनर्जी यहाँ से ऊपर उठ के जाने में एनर्जी ज़्यादा लगेगा, तो वही ये पॉइंट बोल रहा है आपका। In orbital of equivalent energy the most stable arrangement is one where all the unpaired electron have parallel spin, ठीक। तो ये हुंड हुंड्स रूल बोले थे कि जो भी अरेंजमेंट होगा वो पैरेलल स्पिन में स्पिन में जाएगा। मतलब जैसे कार्बन का हम एग्जांपल ले रहे थे वहाँ पे, तो कार्बन का जो एग्जांपल ले रहे थे, सबसे पहले जो हम लोग इलेक्ट्रॉन भरेंगे तो कैसे भरेंगे, one s two, two s two, two p three, ठीक। पहला, दूसरा, तो हम लोग कार्बन को कैसे भरेंगे, जैसे मानिए कार्बन का एटॉमिक नंबर सिक्स होता है तो one s two, two s two, two p two, ठीक है। अब देखिए वन एस में दो इलेक्ट्रॉन भरा हुआ है, टू एस में दो इलेक्ट्रॉन भरा हुआ है और टू पी में ये दो इलेक्ट्रॉन है। अगर ये चार होता तो ये ऐसे ऐसे होता, ठीक है। बट ये आगे चल के ये भी गलत होगा क्योंकि इसका भरने का जो कैपेसिटी है ये ये फेल हुआ था, मैं बताऊंगा इसमें नहीं। फिर देखिए नाइट्रोजन पहले भराया टू, दो, फिर तीन, इसका एटॉमिक नंबर सात होता है। पहला में भरा गया फुल हो गया, दूसरा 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 भरा गया, फिर तीसरा, चौथा, पाँचवा, तो एक दो तीन चार पाँच। फिर ऑक्सीजन का सेम आठ, तो जैसे तीन भराने के बाद फिर चौथा यहाँ पे आ गया। तो ऐसा नहीं करना है कि जैसे मान लीजिए कि पहले इसको भर दिए, इसको छोड़ दिए, बढ़ती क्रम में पहले आगे वाला भराएगा, फिर दूसरा भराएगा, फिर तीसरा भराएगा। ओके, ऐसे सोन जितने भी ज़्यादा फ्लोरीन ले लो, नाइन है, ठीक है, मैं भर के दिखाता हूँ, दो दो चार पाँच छः सात आठ नौ, और नियॉन ले लो, ये इनर्ट गैस हो गया, ये पूरा भर जाएगा, फुलफिल हो जाएगा। फुलफिल हो जाने का मतलब ये मोस्ट स्टेबल स्टेट में पहुंच गया, ठीक है। अब इसको दुनिया से मतलब नहीं है। ये कौन बन गया? साधु। ना अब इसको किसी को कुछ देना है, ना इसको किसी से कुछ लेना है। Thank you very much. अगर कोई भी इंक्वायरी हो, ना समझ में आओ तो प्लीज़ कमेंट करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत मेहनत लगती है यार इतनी तैयार करने में। एंड चैनल के साथ बने रहें, मोटिवेशन बनाते रहें मेरा। Thank you very much.